जय श्री कृष्णा, मैं गरिमा स्वागत करती हूँ आपका अपनी किचन Krishna Creative Kitchen में। आज हम आपके लिए बची हुई रोटियों का ऐसा नाश्ता लेकर के आए हैं जो कि ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है। तो आप देख लीजिए इस नाश्ते की रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का नाश्ता।
आज की रेसिपी के लिए हमने रोटियाँ ली हैं जो कि अक्सर हमारे घरों में बच जाती हैं और हम वेस्ट कर देते हैं। आज हम रोटी से अपनी रेसिपी को बनाएँगे और लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के आलू जो उन्हें हमने बॉईल कर लिया है और छिलका उतार लिया है। अब हम इन्हें एक स्पून की हेल्प से मैश कर लेंगे। आलूओं को मैश कर लीजिए आप अच्छे से, आप पोटैटो मैशर की हेल्प से या स्पून की हेल्प से इनको मैश कर लीजिए। अब हम इनमें डालेंगे कुछ मसाले। यहाँ पर हमने लिया है एक बारीक कटा हुआ प्याज और हरा धनिया। हरा धनिया डालने में बिल्कुल भी कंजूसी न मत करें। इस रेसिपी में हरा धनिया बहुत ही टेस्टी लगता है। अब डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच चिल्ली फ्लेक्स और आधा चम्मच ऑरिगेनो। ये ऑप्शनल है, आप डालिए तो डालिए वरना मत डालिए। और आधा चम्मच चाट मसाला और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा आलू का चटपटा सा मसाला बन करके तैयार है। अब हम इसे साइड में रख देंगे और एक बाउल लेंगे। उसमें तीन से चार चम्मच मैदा डालेंगे और इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और इसमें पानी डाल करके इसका एक पतला सा घोल बना लेंगे। आप मैदे में थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके घोल बनाइए, एक साथ सारा पानी मत डालिए, नहीं तो हमारे बैटर में लम्स बन जाएँगे और फिर हमें बहुत परेशानी होगी इसे घोलने में। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमने बैटर बना लिया है, हमें इतना पतला बैटर ही चाहिए। अब हम लेंगे अपनी रोटी, उसके ऊपर थोड़ा सा पानी छींटेंगे और उस पर लगाएँगे पिज़्ज़ा सॉस। आप यहाँ पर पिज़्ज़ा सॉस की जगह पर शेजवान सॉस, ग्रीन चटनी या टोमेटो केचप भी ले सकते हैं। तो अब हमने सॉस को रोटी पर फैला लिया है। अब हम इसके ऊपर हमने जो आलू का मसाला बनाया था वो लगा देंगे। इसे रोटी पर चारों तरफ बढ़िया से स्प्रेड कर दीजिए। ये ना ज़्यादा कम लगाइए ना ज़्यादा ज़्यादा, इसे एक मीडियम क्वांटिटी में अपनी रोटी पर लगा लीजिए। अब हमने यहाँ पर मोज़रेला चीज़ ली है, इसे हम रोटी पर स्प्रेड कर देंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालिए वरना हटा दीजिए। और इसके बिना भी ये रेसिपी बहुत टेस्टी बन करके तैयार होती है। अब हम मोज़रेला चीज़ डाल करके इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और अपनी रोटी को दबा दबा करके एक टाइट रोल बना लेंगे। हमने एक रोल बना लिया है, आप इसी तरह से सारे रोल बना करके तैयार कर लीजिए।
जब हमारे सारे रोल बन कर के तैयार हो जाएँ, तब हम एक नाइफ़ की हेल्प से इसके छोटे छोटे पीसेस कट करेंगे। एक रोटी से हमें पाँच छः पीसेस कट करने हैं। आप इसे छोटा या बड़ा कर सकते हैं। जब आपके सारे पीसेस कट हो जाएँ, तब हमें लेना है कॉर्नफ्लेक्स। कॉर्नफ्लेक्स जो हम नमकीन वगैरह बनाते हैं ना, सेक के पापड़ी जैसा हो जाता है, हमने वो लिया है। आप इसकी जगह पर ब्रेड क्रम्स का यूज़ कर सकते हैं। कॉर्नफ्लेक्स को हम मिक्सर जार में डाल करके इसका एक पाउडर बना लेंगे। हमने कॉर्नफ्लेक्स का एक पाउडर बना करके तैयार कर लिया है और अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ। अब हमने जो रोटी के टुकड़े हैं वो लिए हैं और उसे हम मैदा वाले घोल में डिप करके निकाल लेंगे और उसे इस कॉर्नफ्लोर के पाउडर में लपेट देंगे। ऊपर से ध्यान रखिए चारों तरफ से ये पाउडर अच्छे से लपेट जाए, इससे हमारे जो नाश्ता है वो बहुत ही crispy करारा बन करके तैयार होगा। इसी तरह से हम सारे रोल्स को मैदे के पानी में डिप करके और उसे कॉर्नफ्लोर के पाउडर में लपेट करके तैयार कर लेते हैं। ये नाश्ता फ्रेंड्स जो कोई भी देखेगा या खाएगा बिल्कुल भी नहीं बता पाएगा कि ये हमने घर की बची हुई रोटियों से बनाया है और बहुत ही टेस्टी भी लगता है ये खाने में। अब हमने सारे रोटी रोल्स तैयार कर लिए हैं। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर चढ़ाया एक पैन, उसे हमने मीडियम हाई फ्लेम पर उसके ऑयल को गर्म करना है और उसमें अब हम अपने ये रोटी के रोल्स डाल देंगे और इन्हें नीचे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद पलटेंगे और दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक बढ़िया से crispy होने तक सेक लेंगे। फ्रेंड्स, आप ये नाश्ता एक बार ज़रूर बना करके देखिए, आपको और आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। फिर आप इसे जानबूझ करके रोटी बचा करके बनाना पसंद करेंगे। अब हमारा नाश्ता एक तरफ से सिक करके तैयार है। अब हम इसे टर्न कर लेंगे और ये बहुत ही crispy, करारा, कुरकुरा, चटपटा सा नाश्ता बन करके तैयार होगा। अब हमारा ये नाश्ता बढ़िया गोल्डन ब्राउन होकर के तैयार है। अब हम इसे एक छन्नी में निकाल लेंगे जिससे कि इसका सारा एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। हमारा बढ़िया टेस्टी कुरकुरा करारा चीज़ी क्रीमी नाश्ता बनकर के तैयार है। आप इसे एंजॉय करिए। इसी तरह से हम सारा नाश्ता बना करके तैयार कर लेंगे।
अब यहाँ पर हम अपने दूसरे बैच का नाश्ता डाल देंगे और उसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक उलटते पुलटते हुए फ्राई कर लेंगे। हमारा दूसरे बैच का नाश्ता भी सिक कर के तैयार है। इसे भी हम जाली में निकाल करके प्लेट में निकाल लेंगे और हमारा नाश्ता बन कर के तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये नाश्ता चार से पाँच लोगों के लिए सफिशियंट है। तो चलिए अब हम अपने नाश्ते को प्लेट में सर्व कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, देख करके कोई भी नहीं बता पाएगा कि ये नाश्ता हमने रोटियों से बनाया है। और ये देखने में ही नहीं, खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। बहुत ही क्रिस्पी, कुरकुरा, करारा बन करके तैयार हुआ है। अभी मैं आपको एक तोड़ करके भी दिखाऊंगी इसका अंदर से टेक्सचर कैसा है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को like, share and subscribe करिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए, जिससे कि आपको हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। देखिए फ्रेंड्स, ये नाश्ता मैं आपको तोड़ करके दिखा रही हूँ। देखिए अंदर से कितना सॉफ्ट और ऊपर से कितना क्रिस्पी कुरकुरा है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।